राष्ट्रीय नेतृत्व समाजवादी पार्टी एवं प्रदेश अध्यक्ष मुलायम सिंह यूथ ब्रिगेड अनीश राजा के दिशा निर्देश में मुलायम सिंह यूथ ब्रिगेड के कार्यकर्ताओं ने कालपी तहसील क्षेत्र के निवाड़ी, चतेला, बैरई आदि ग्रामों में पहुंचकर अलाव पर चर्चा करते हुए किसानों से रूबरू हुए। व समाजवादी पार्टी की पूर्वकालीन सरकार द्वारा किसानों के हित में लागू की गई योजनाओं का बखान किया। इस मौके पर मुलायम सिंह यूथ ब्रिगेड के जिलाध्यक्ष पृथ्वी सिंह यादव ने किसान बिल पर सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि वर्तमान समय में किसानों को उनके स्वयं के खेतों में मजदूर बनाने का षड्यंत्र चल रहा है, जबकि समाजवादी पार्टी द्वारा किसान हित को सदैव ध्यान में रखते हुए योजनाएं लागू की गई है। वहीं यूथ ब्रिगेड के जिला उपाध्यक्ष विशाल यादव ने कहा कि वर्तमान सरकार एमएसपी को खत्म करने पर तुली है। व सरकार का शीर्ष नेतृत्व द्वारा अपने उद्योगपति मित्रों को भंडारण की छूट देकर किसानों से कम दाम में अनाज खरीदकर महंगे दामों में बेचने का मसौदा तैयार किया गया है। सपाइयों ने खाद बीज के दामों में बढ़ोतरी व बाजारों में खुलेआम खाद बीज की बेतहाशा कालाबाजारी को लेकर सरकार की मंशा पर सवाल उठाए। इस मौके पर यूथ ब्रिगेड के जिलाध्यक्ष पृथ्वी यादव, विशाल यादव, बलजीत पाल, अमन विश्नोई, मुखिया चंद्रपाल, सूर्यस चौहान आदि मौजूद रहे। INBCN News के लिए जनपद जालौन से सुधीर राणा की रिपोर्ट।